महाराज श्री से जुड़ने के लिए और श्रीमद् भागवत कथा, श्री राम katha bhajan श्रवण के लिए लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें।
श्री राम जी रात्रि भर सोते नहीं। रामचरितमानस में कुछ पात्र ऐसे हैं जिन्हें निर्विवाद रूप से आप कह सकते हो कि वो अच्छे हैं, कुछ पात्र ऐसे हैं जिन्हें निर्विवाद रूप से आप कह सकते हो कि वो बुरे हैं, लेकिन कुछ पात्रों के संदर्भ में निर्णय करना कि ये अच्छे हैं या बुरे बड़ी टेढ़ी खीर है। उन्हीं में से एक है अंबा केकई। केकई के बारे में अच्छा कहा जाए या बुरा कहा जाए दोनों ही कठिन है। विभीषण, विभीषण को श्रीमद् भागवत में जो द्वादश भागवत हैं उनमें नाम है उनका। जो सप्त चिरंजीवी हैं उनमें भी विभीषण जी है, द्वादश महाभागवत है। अश्वत्थामा बलर व्यासो हनुमानश्च विभीषणा कृपा परशुरामश्च सप्तैते चिरजीवना। लेकिन फिर भी उन्हीं विभीषण के संदर्भ में एक और भी कहावत है, जब भी अगर भाइयों का झगड़ा हो या कोई बात हो तो कहते हैं घर का भेदी लंका ढाए। जब श्री राम जी वनवास पूर्ण करके जब वापस आए और अयोध्या में जब राम और भरत का बिलख बिलख करके मिलन हो रहा था, भ्राता भ्राता पुनर्भ्राता, भ्राता भ्राता मुहुर मुहु, भैया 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 कह करके जब दौड़े और एक दूसरे से लथपथ हो गए, तो दो लोग वहां पर खड़े हुए आंसू बहा रहे थे। सारे लोग प्रसन्न हो रहे थे, उनमें दो लोग रो रहे थे, एक विभीषण और दूसरा सुग्रीव। कि एक ये दो भाई हैं कि एक दूसरे पर आंसू बहा रहे और हम लोगों ने अपनी सीट को प्राप्त करने के लिए, राज्य को प्राप्त करने के लिए अपने अपने भाइयों को काल की गाल में झोंक दिया। इसलिए बड़ी विचित्र स्थिति है। इसलिए जब राम जी को राम जी ने विदा किया ना, रामचरितमानस का हर एक प्रकरण बहुत शिक्षाप्रद है। उस समय तक उस प्रकरण तक नहीं पहुंच पाऊंगा शायद मैं, थोड़ा सा यहां संकेत याद आ रहा है, मैं आपको याद दिला दूं। जब राम जी की राज्यगद्दी हुई तो दो तीन चीजें आपको ध्यान देने की है। आज भी वो परंपरा का निर्वाह लोग रामचरितमानस से करते हैं। जब भी अपने राज्य की शपथ लेते हैं तो कोई चीफ गेस्ट होता है, कोई चीफ गेस्ट बनाया जाता है। राम जी ने जब राज्य गद्दी की, इतना बड़ा साम्राज्य जो तीनों लोगों को संयमित करता है, यदि इंद्र को जरूरत पड़ती है तो भी वो अयोध्या की ओर देखते हैं। और उस राज्य की जब शपथ ग्रहण हो रही है तो उस समय पर चीफ गेस्ट किसको बनाया गया? समाज का बिल्कुल पीछे खड़ा हुआ आदमी जिसे कहते हैं निषाद, वो वहां का चीफ गेस्ट है।
और उसको राम जी ने कहा तैमम प्रिय भरत जम भ्राता और सदा रही पुर आवत जाता। ये है राम का राज्य। और राम जी ने जब सबको विदा किया तो ध्यान रखना, सबको कुछ ना कुछ उपहार दिया है, गिफ्ट दिए। आज तक परंपरा है कि जब कोई बढ़ता है तो कोई गिफ्ट दी जाती है। तो राम जी ने किसको क्या गिफ्ट दी? सबसे पहले सुग्रीव को गिफ्ट दिलवाई है। आपने रामायण का पाठ किया होगा लेकिन शायद ध्यान नहीं दिया होगा कि गिफ्ट किसने दी है, कौन सी वस्तु उसे गिफ्ट में दी गई और किसके द्वारा दिलवाई गई। सुग्रीव ही प्रथम ही पहराए, बसन भरत निज हाथ बनाए। हैंडमेड, हाथ की बनाई हुई चीज उनको गिफ्ट में दी गई। और किसने दी? भरत के द्वारा दिलवाई गई। इसके पीछे सुग्रीव के लिए बहुत बड़ा मैसेज था कि सुग्रीव, तुम्हारे जीवन की सबसे बड़ी बुराई यह है कि यदि तुम सुख और समृद्धि पा जाते हो तो तुम भगवान को भी भूल जाते हो। भैया को भूलने की बात तो बहुत बड़ी बात है। तुम भाई की मृत्यु को भूल गए और राज्य सिंहासन पर नाच रंग देख रहे थे, इसलिए बाली ने मारा था। एक वो दुंदुभी है, राक्षस का भाई होकर के भी भाई का बदला लेने आया, और एक तू मेरा भाई आराम से बैठ करके नाच रंग देख रहा है। रिपुसम मोहि मारे साथ भारी, हर लीन सर्वस अरुणारी। और उसके बाद में चलो बाली जब मर गया तो शायद कुछ तो सुधार होना चाहिए था, वो राम को भी भूल गया। सुग्रीव सुधि मोर विसारी, पावा राजकोष पुरनारी। और एक और भरत जिनको राजगद्दी मिल गई, फिर भी कहां पर रहे? हा? नंदी गांव कर पर्ण कुटीरा, कीन निवास धरण धुर धीरा। महात्मा गांधी जी के चरखे को आपने देखा, चरखा की प्रेरणा महात्मा गांधी को कहां से मिली थी? रामचरितमानस के भरत से। क्योंकि भरत जी महाराज निष्दिन राम नाम जपते रहते थे, लेकिन हाथ से चरखा चलाते थे, कपड़े बुनते थे और सिलते थे। जो वस्त्र सुग्रीव को पहनाया गया वो वस्त्र किसी कर्मचारी का बनाया हुआ नहीं था। बसन भरत निज हाथ बनाए। भरत जी ने अपने हाथ से वो वस्त्र तैयार किए थे। सुग्रीव प्रथमे पहराए। इसलिए उन्होंने कहा कि सुग्रीव राजा बनने के बाद में भी इस कर्मठता का त्याग मत करना। मैसेज है, संदेश है।
तो कैकेयी के संदर्भ में यह निर्णय करना कि वो अच्छी नारी है या बुरी नारी, जब मैं पी एच डी कर रहा था उस समय मैंने चिंतन किया था। एक काल्पनिक पात्र मानो कि दशरथ जी ने कैकेयी की फाइल उठाई और वो जानना चाहते हैं कि दुनिया में कैकेयी अच्छी नारी है या बुरी नारी। वो कैकेयी की फाइल को उठा करके सबसे पहले उस अदालत में पहुंचते हैं जिसके जज भरत हैं। भरत जी के सामने उन्होंने टेबल पर फाइल को रख दिया। कहा, भरत, कैकेयी आपको जन्म देने वाली आपकी मां है और तुम्हारी उस मां कैकेयी ने राम को वनवास दिया है। एक और यदि ये देखा जाए कि किस पुत्र की मां है तो आपकी मां होने के कारण वो दुनिया में सराहना की पात्र है। लेकिन जब राम के वनगमन का चिंतन लोग करते हैं तो लोग धिक्कारते हैं। इसलिए हम आपकी दृष्टि से जानना चाहते हैं भरत कि आपकी दृष्टि में कैकेयी अच्छी नारी है या बुरी नारी। तो भरत जी महाराज ने आंखों में आंसू भर करके उत्तर दिया कि कैकेयी कहते जन मी जग माजा, जो जनमिता भई काहे न बा।
कई कत जन जग माजा, जो जन में भई काहे न बाजा।
कुल कलंक
जन में मोही
अपजस भाजन।
प्रिय जन द्रोही। कुल कलंक जन में मोही, अपजस भाजन प्रिय जन द्रोही।
श्री भरत जी कहते हैं, यदि मुझसे पूछते हो तो कैकेयी जैसी नारी को धरती पर पैदा होने का अधिकार नहीं होना चाहिए। और यदि कदाचित कैकेयी जैसी नारी धरती पर पैदा हो जाए तो हे विधाता, उसे सगर्भा मत बनाना, उसे बांझ ही रहने देना। और यदि कदाचित वो पुत्रवान बन भी जाए तो उसकी कोख से मुझ जैसे अभागे बेटे को जन्म मत देना, और कदाचित उसकी गर्भ से मुझ जैसा बेटा पैदा हो भी जाए तो उसे और निष्ठुर बनाना, ताकि मुझ जैसे बेटे के पैदा होने पर वो अपने हाथों से ही गला घोंट करके उसे मौत के गाल में सुला दे, ताकि राम के वियोग में तड़प करके असह्य संवेदना से उसे गुजरना ना पड़े। इसलिए इतना और कठोर बनाना।
मानो कि भरत जी ये कहना चाहते हैं कि दुनिया में अगर सबसे ज्यादा निकृष्ट कोई नारी है तो वो कैकेयी है, और कैकेयी से बुरी नारी मेरी दृष्टि में और कोई नहीं है। अब महाराज नारद जी महाराज ने वो फाइल उठाई और फाइल उठा करके वो फिर सीधे चित्रकूट की भरी हुई वो सभा, जहां पर पैल, वैशंपायन, भृगु, अंगिरा, पुलह और बड़े बड़े ऋषिमुनि लोग, चित्रकूट की धरती है, राजा जनक भी वहां पर विद्यमान है। श्री राम जी के सामने वो फाइल को रख देते हैं और श्री राम जी से नारद जी पूछते हैं, आपकी दृष्टि में कैकेयी कैसी नारी है? तो राम जी ने कैकेयी के बारे में क्या कहा? वो कहते हैं कि दोष देंगे जननी ही जड़ते,
दोष दे जननी जड़ते
जननी जिन्हें गुरु साधु सभा नहीं से,
जिन्हें गुरु साधु सभा नहीं से।
श्री राम जी कहते हैं मेरी मां कैकेयी को दोष वो लोग ही देंगे। कौन लोग? जिनकी मति में जड़ता होगी, आगे और पीछे का भविष्य और भूत को सोचने की जिनकी क्षमता नहीं होगी, वो ही मेरी मां को दोष देंगे। यदि राम जी कैकेयी की प्रशंसा करते हैं तो लोग कहते हैं इसमें कैकेयी की विशेषता नहीं है, ये तो राम जी का स्वभाव है कि वो तो अपने दुश्मन का भी कल्याण चाहते। उन्होंने अंगद से भी कहा था जब वो दूत बन करके जा रहा था कि काज हमार तास हित होई और रिपुसन करे बत कही सोई, काज में जिससे हमारा काम बन जाए और मेरे दुश्मन का भी कल्याण हो, अंगद इस बात का ध्यान रखना। मैं मानता हूं कि राम जी का स्वभाव है कि वो दुश्मन की भी प्रशंसा करते हैं।